हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना 2022 का जो है ऑनलाइन का पोर्टल जारी कर दिया गया है। आप सबको पता है जो भी बच्चियां स्नातक पास कर चुकी हैं उनको जो है सरकार इस बार पचास हजार रुपए जो है प्रोत्साहन छात्रवृत्ति के तौर पे देगी। और ये कब से कब तक मान्य होगा तो फ्रेंड्स देख सकते हैं इस पोर्टल पे ऑलरेडी लिखा गया है, इसी पोर्टल से आपको आवेदन करना है, लेकिन अभी आवेदन स्टार्ट नहीं हुआ है। ओवरऑल जानकारी मैं आपको यही देने वाला हूं कि इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी करके रखने हैं फॉर्म भरने से पहले, और यहाँ पे आपको कब से कब तक के बच्चे अगर ग्रेजुएशन पास हैं उनको पचास हजार मिलेंगे। तो ये अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है, इसी के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। थोड़ा सा समय मैं आपका लूंगा, वीडियो को आप लास्ट तक देखिए ताकि आपको ओवरऑल सारी जानकारी पता चल सके। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल परिवार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स ये जो है ऑनलाइन का पोर्टल है जो अभी जारी कर दिया गया है, रिवील हो चुका है ये पोर्टल। और यहाँ पे देखिए बताया गया है कि 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31/10/2022 के बीच अगर आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं, आपका Result जारी हो चुका है ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर का, और आप गर्ल्स हैं तो सरकार आपको यहाँ पे ऑनलाइन करने का मौका देगी। आप यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई करेंगे और आपको जो है सरकार पचास हजार रुपये स्कॉलरशिप प्रोत्साहन राशि एक तरह से समझिए देने वाली है। तो ये इसका ऑनलाइन का पोर्टल है, यहीं से आपको स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करना है, यहीं से ऑफिशियली लॉगिन होगा और यहीं से आपको अप्लाई भी करना है। तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर आपको अप्लाई करना होगा। और यहाँ पे देखिए एक इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पे जारी किया गया है बिहार सरकार के द्वारा, ये किसके लिए जारी किया गया है तो जो भी कॉलेज वाले हैं उनके लिए सख्त यहाँ पे निर्देश दिया गया है। और decided in the meeting, meeting ये लोग बैठाए हुए हैं ग्रेजुएशन प्रोत्साहन योजना को लेकर। और decided in the meeting the student data along with college and course should be uploaded up to 27/11/2022। मतलब इनको सख्त निर्देश दिया गया है कि कोर्स और कॉलेज का जो है डाटा अपलोड हो जाना चाहिए 27/11/2022 तक, तभी तो ये लोग वेरीफाई करेंगे। जब आप लोग फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो इसी डाटा के अकॉर्डिंग जो है ये लोग वेरीफाई करके आपके अकाउंट में पैसे भेजेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं 27/11/2022 को लेटेस्ट यहाँ पे अपडेट है कि आप लोग डाटा को जल्दी से अपडेट करिए, स्टूडेंट की जानकारी और कॉलेज का कोर्स वगैरह सब चीज आप जो है जल्दी से इस पोर्टल पे लॉगिन करके डालिए। तो ऑफिशियली लॉगिन जो कॉलेज वाले हैं वो कर करके अपना डाटा जो है फीड कर रहे होंगे। यहाँ पे जैसे ही सारा डाटा यहाँ पे फीड हो जाता है आपको इसी महीने में जो है आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे, मे बी 6 दिन बाद या 7 दिन बाद या 10 दिन बाद। तो जैसे ही आवेदन स्टार्ट होगा फ्रेंड्स मैं आपको एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगा कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। फॉर्म भरने से पहले आप जो है वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि पिछले साल जो है काफी सारे बच्चे मिस्टेक कर दिए थे फॉर्म भरने में, जिससे उनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया था और उनको 25,000 आने में अभी तक लटक गया है। तो इस चीजें यहाँ पे होती है, थोड़ा सा आप ध्यान दे दीजिएगा। अगर आप हमसे फॉर्म भरवाना चाहते हैं तो आप अपनी सारी जानकारी जो हमें मेल कर सकते हैं। आप निश्चिंत रहिए, आपका डाटा कहीं भी लीक नहीं होगा। हम जब भी आपको यहाँ पे भरेंगे फॉर्म, आपसे परमिशन के बगैर नहीं भरेंगे, तो आप हमें जानकारी दे सकते हैं मेरे मेल आईडी पे। मेल आईडी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा D S dot helping at the rate Gmail dot com, इस पर आप जो है मेरे से फॉर्म भरवाना चाहते हैं तो भरवा सकते हैं, आप हमें मेल करना होगा अपनी जानकारी को और यहीं से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, यहीं से आपको अप्लाई करना है। लेकिन अभी आप स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे इस तरह से सर्वर एरर आएगा, अभी ये स्टार्ट नहीं किया गया अच्छे तरीके से, बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे भी देखिए मैंने क्लिक किया तो अभी भी यहाँ पे देखिए नहीं आ रहा है खुल के। तो ये फ्रेंड्स अपडेट निकल के आ रही है। काफी सारे लोग बोल रहे हैं आवेदन स्टार्ट हो गया, आवेदन स्टार्ट हो गया। फ्रेंड्स अभी आवेदन नहीं स्टार्ट हुआ है, बस केवल पोर्टल को लॉन्च किया गया है, पोर्टल को पब्लिक कर दिया गया है और यहाँ पे ये पब्लिक किया गया है, लेकिन ये रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट नहीं है। रजिस्ट्रेशन बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा, मे बी हो सकता है दस दिन या पांच दिन समय लगे, एक हफ्ता भी लग सकता है। अब रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रखने हैं, इसकी जानकारी हम यहाँ पे आपको बताते हैं, थोड़ा सा आप समझ लीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना में आवेदन भरने से पहले महत्वपूर्ण निर्देश। निर्देश में इन्होंने बोला हुआ है कि फॉर्म भरने के लिए पंजीकरण अनिवार्य है, लॉगिन करने के लिए यूजर आईडी और पासवर्ड का उपयोग करें। तो जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे उसी समय आपको यूजर आईडी पासवर्ड बनाना पड़ेगा। एक विद्यार्थी के द्वारा केवल एक आवेदन भरा जाएगा। आवेदन भरने के लिए जरूरी दस्तावेज, दस्तावेज में क्या क्या लेंगे तो आपका फोटो लगेगा, हाफ सिग्नेचर आपका लगेगा और यहाँ पे साइज भी बताया गया पचास के बी से ज्यादा कम होनी चाहिए, ज्यादा नहीं होनी चाहिए। फोटो का साइज में हस्ताक्षर बीस के बी से कम होनी चाहिए और एक आधार कार्ड आपका चाहिए और यहाँ पे निवास प्रमाण पत्र चाहिए, बिहार का ही निवासी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। First page of bank passbook, आपके नाम से बैंक अकाउंट होना चाहिए और उसका फर्स्ट पेज चाहिए बैंक अकाउंट का। और ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट और पासिंग मार्कशीट ओरिजिनल आपके पास होनी चाहिए। अगर आप नहीं निकलवाए हैं ये सर्टिफिकेट और पासिंग मार्कशीट तो आप जरूर जो है कॉलेज से बात करके निकलवा लीजिएगा। और यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट ये डॉक्यूमेंट्स है, इतना डॉक्यूमेंट्स आप जरूर बनवा लीजिएगा। निवास हाल ही का खींचा होना चाहिए फ्रेंड्स, आप निवास हाल ही का लगाएंगे। और एक चीज ध्यान रहे, जिस तरह से आपके मार्कशीट पे नाम स्पेलिंग है उसी तरह से आधार कार्ड पे भी और बैंक पासबुक पे भी आपके स्पेलिंग होनी चाहिए। अगर गलती है कुछ इधर उधर तो आप जरूर सुधरवा लीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ वगैरह सब चीज एक जैसा होना चाहिए। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे फ्रेंड्स, आपके आधार कार्ड से आपका बैंक अकाउंट लिंक होना चाहिए, क्योंकि डीबीटी के माध्यम से पैसे आते हैं तो आसानी होगी आपको पैसे आने में, तो वही वाला अकाउंट आपको यहाँ पे यूज करना है। और जो भी यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे जैसे कि आधार कार्ड या रेसिडेंशियल या बैंक पासबुक या सर्टिफिकेट, वो सब ब्लैक एंड व्हाइट में स्कैन होना चाहिए, पीडीएफ में 500 केबी से कम होनी चाहिए। तो ये सारे जो है जानकारी यहाँ पे बताई गई है। आवेदन भरने के बाद से फ्रेंड्स आपको फाइनल प्रिंट आउट निकाल के अपने पास जो हार्ड कॉपी रख लेनी होती है और कहीं आपको कॉलेज जाने की आवश्यकता नहीं होती है, सरकार वेरिफिकेशन करके खुद ब खुद आपके अकाउंट में पैसे भेज देती है। तो ये फ्रेंड्स जो है अपडेट निकल के आ रही है मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना स्कीम के तहत जो है राज्य सरकार द्वारा राज्य में बालिकाओं को उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने हेतु प्रोत्साहन राजन निमित्त मुख्यमंत्री स्नातक प्रोत्साहन योजना शुरू की गई है, जिसके तहत स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं को प्रोत्साहन के रूप में पचास हजार रुपये यहाँ पे प्रति छात्रा उपलब्ध कराया जाएगा। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आ गया होगा। जैसे ही इसका ऑनलाइन स्टार्ट होगा मैं आपको सेपरेट वीडियो लेकर आ जाऊंगा, कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे जो है अप्लाई करना है। एक बार वीडियो देख लीजिएगा जिससे आप जो है मिस्टेक होने से बच सके और आपका इजीली जो है स्कॉलरशिप पचास हजार आ सके। साथ ही साथ फ्रेंड बता दूं, अगर आप जो है जॉब से रिलेटेड, Admit Card से रिलेटेड, सरकारी Result से रिलेटेड या स्कॉलरशिप से रिलेटेड अगर आप जानकारी पाना चाहते हैं अपने मोबाइल फोन से, तो आप जो है इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, DS helping forever. आप प्ले स्टोर में जाएंगे, सर्च करेंगे DS helping forever, तो ये एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लीजिए। 5000 लोगों ने यहाँ पे डाउनलोड कर लिया है। रेटिंग आप देख सकते हैं 4.8 की बहुत ही शानदार रेटिंग है और काफी सारे लोगों ने रेटिंग भी दिया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप भी अपना बहुमूल्य समय देकर जो है ये एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप इसे रेटिंग दे सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है हर वो जानकारी आपको मिल जाती है मोबाइल एप्लीकेशन में, latest update, admission update, about us, जो भी जॉब आते हैं, Result आते हैं, सरकारी योजना आती है या कॉलेज अपडेट हुआ, या स्कॉलरशिप हो गया, दसवीं बारहवीं पास जॉब हो गया, आंसर की Syllabus, सारे के सारे आपको मोबाइल एप्लीकेशन पर भी उपलब्ध हो जाते हैं। साथ ही साथ ज्यादा जानकारी के लिए फ्रेंड्स आप जो है D S helping forever dot com की वेबसाइट पर जानकारी को उपलब्ध ले सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी समझ में आएगा। मन में कोई भी डाउट है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछेगा। मिलता है किसी नए वीडियो के साथ, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।
Audio Jungle.